असलाम निकों वीवर्स कैसे आप सब लोग आई होप आप सब ठीक होंगे आज रेसिपी में आपके साथ शेयर करी हूँ वह है क्रिस्पी वेजिटेबल मिक्स पोकॉड़े और इससे पहले मेरे चैनल पे दो तीन किसम के पोकॉड़ों की रेसिपी है अगर आपने नहीं आपको बता चलेगा कि इतने टेस्टी और क्रिस्पी बनते हैं तो आपने वीडियो के अंट जरूर देखना है और अगर आपने मेरे चैनल अभी तक सब्सक्राइब ने किया तो आप इसको सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको यह मिसी रेसिपी जो है वो देखने को मिलत और उसके बाद मैं डाली हूं बन गोबी वन कप गोबी मैंने डाल दी है सेम साइज में और सेम शेप में हम सबजियों को कट करेंगे उसके बाद मैं एड करी हूं प्याज यह मैंने तीन बड़े साइज के प्यास लिए थे इससे पोकोड़े बहुत ही जबर्दस पनते हैं लेकिन अगर आपको ज्यादा प्यास नहीं पसंद तो आप इनकी क्वाणिटी थोड़ी कम भी कर सकते हैं और उसके बाद मैं डाली इसमें आलू आलू मैंने लिये थे दो अदद बड़े साइज के और आप देख रहे हैं कि जैसे फ्राइज होते हैं फ्रेंस उसी शेप मै नहीं ते यह कर दें दोंगे घ्ड़ी का पेस्ट हाफ टेबल स्पून इसके बहुत कर दो आएगा तो इसके बाद दालेंगे फ्रेश धनिया जो मैंने लिया है फूट टेबल स्पून यह भी हम काटके ढोके डालेंगे तो यही सब्जाया मैं यूज कर रही हूं इसके ला तो आपके अपनी जोई से आप एड़ कर सकते हैं और इसके बाद हम डालेंगे बैसन और आप ने इस बात का ख्याल रखना है कि बैसन आपका जो है वो निया होना चाहिए फ्रेश होना चाहिए जो बहुत देर का पुराना बैसन पड़ा होता है उसे पकॉडों का सारा टेस् जो प्रेस्ट किया हुआ है यही में डाला है तो apna कमझा फी जाए नमक मिर्च इं कम जाए होक Kr evitar1000 नमक कर्सकिए में डालने इसमें गर्म मसाला पाउडर तो यह पाइसे आड़ करने के बाद हमने इसमें पानी डालना है पानी हम बहुत ही थोड़ा सा डालेंगे इसक्री बन हाफ कप जितना क्यूंकि ज्यादा बानी डालने से हमारा जो मिक्सचर है पुकॉडों का वह पतला हो जाएगा पर हम हमारे जो पुकॉड़े हैं वह क्रिस्पी नहीं बनेंगे तो आपने थोड़ा सा पानी एड़ करना है और जैसे हमें लगेगा के पानी और एड़ करने की ज़ूरत है तो आपने स्टार्ट में बहुत कम पानी डालना है क्यूंकि सब्जियां भी जब दोती हैं तो इसमें आपने पानी होता है तो आपने ख्यार रखना है और झाहर भी पर दो और ते शून यह जब करने तो और ज्यादा पतला होगा तो पुकॉड़े अच्छे नहीं बनेंगे तो मैंने अब आपने ज़्यादा लेना है क्यूंकर इसको डीप pry करेंगे और पुकॉड़ों के बै कि इस बनते हैं तो वन भाइ वन हम इसको एड़ करते जाएंगे पोकोड़ों का साइज आपने मीडियम रखना है ना बहुत ज्यादा बढ़े होने चाहिए नहीं जाएंगे तो इनको हम मीडियम साइज हैं बना लेंगे और दूसरी ये बात है कि आपने जब ऑईल को गरम कर तो बहुत ज्यादा थेंडा भी नहीं होना चाहिए और बहुत तेज घरम भी नहीं होना चाहिए तो यह उपर से ब्लैक होना शुरू हो जाएंगे लेकिन अंदर से सॉफ्ट रहेंगे प्रिस्पी नहीं बनेंगे तो यह चोटी चोटी सी टेकनिक साप जूर फॉलो किया जादा हमने इसको ओवर लोड नहीं करना कडाही में और इसके एक दूसरे के ऊपर भी पुकॉर्ण को नहीं रखना जितने इसली आपकी कडाही में आते हैं आपने उसी इसाप से इनको डालना है और एक साइड से हलका सा ब्राउन सा कलर राएगा तो हम इसको फिलिप कर द इसको डिशाओट कर लेना है और डिशाओट आप करेंगे इसको पेपर टावल के ऊपर या किसी टिश्यू पेपर के ऊपर ताके वह एक्स्टा ऑइल एब्सॉर्ब कर ले अगर आप यह चीज़ें यूज नहीं करते पेपर वगारा तो फिर जो एक्स्टा ऑइल होता है उ तो यह मैंने इसको सर्फ कर दिया है हमारे जो क्रिस्पी से गोल्डन ब्राउन से जबरदस से पकॉर्डे बनके रेडी हो चुके हैं और बारिश का मौसम हो या सर्फी हो तो यह बहुत ही ज्यादा अच्छे लगते हैं आप इनको चाय के साथ सर्फ करें या वैसे भी किसी तो मिलेंगे इन्शाला नेक्स वीडियो में किसी जबरदसी रेसिपी के साथ तिल देन टेक केर जूट बाय रहाफिज